नमस्कार, आज हम लोग पढ़ेंगे हमारी वित्तीय संस्था। तो हम इसके परिचय के बारे में समझते हैं कि वित्तीय संस्था है क्या। तो वित्तीय संस्था व अर्थव्यवस्था के संदर्भ में उन संस्थाओं को वित्तीय संस्था कहते हैं जो अपने ग्राहकों व सदस्यों को वित्तीय सेवाएँ प्रदान करती हैं, जैसे ग्राहक को धन जमा करना रखना, ग्राहकों को ऋण देना, बैंक ड्राफ्ट देना, निहित आदि। यह देश की प्रगति में अहम भूमिका अदा करता है। ये पाठ में बहुत सारी पॉइंट हैं, उस पॉइंटों को मैं संक्षिप्त रूप में समझाते चलूँगा। तो इसमें से पॉइंट को हम पढ़ेंगे। वित्तीय सेवाओं की आवश्यकता, उसके बाद है भारत की वित्तीय संस्थाएँ, भारतीय बैंकिंग प्रणाली, देसी बैंकर, पूंजी बाजार, विकास वित्तीय संस्थाएँ, बिहार की वित्तीय संस्थाएँ, वित्तीय संस्थाओं के प्रकार, व्यवसायिक बैंक, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, सहकारी संस्था, राजकीय संस्था, राष्ट्रीय संस्था, आर्थिक विकास में वित्तीय संस्था की भूमिका, व्यावसायिक बैंक के कार्य, ऋण कार्य, कर्ज देना, एजेंसी क्या है, राज्य के विकास में व्यावसायिक बैंकों की भूमिका, सहकारिता, भारत में सहकारिता का विकास, कुटीर व लघु उद्योग में सहकारिता, सहकारिता बैंक, राज्य के विकास की भूमिका और स्वयं सहायता समूह, स्वयं सहायता समूहों का विकास में भूमिका और अंतिम जो पॉइंट है सूक्ष्म वित्त। तो इतना बड़ा पाठ में इतना पॉइंट है, तो हम इसमें से कुछ ही पॉइंटों को आपके लिए प्रस्तुत कर पाएंगे। कोशिश रहेगा कि आप उस चीज़ को समझ पाएँ। तो यहाँ पर हम पढ़ेंगे और समझने की कोशिश भी करेंगे कि वित्तीय संस्थाएं वे संस्थाएं हैं जो देश या राज्य के आर्थिक विकास में उद्यम व व्यवसाय को अल्प या दीर्घकाल के लिए साख ऋण देने का कार्य करती है। वित्तीय संस्थाएं का मुख्य कार्य जमा स्वीकार करना, अल्पकालीन या दीर्घकालीन साख या ऋण देना। वित्तीय संस्था व्यावसायिक संस्थाओं को वित्तीय सुविधाएं देती है, जो कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। तो इसमें से हम पढ़ेंगे आपके लिए देसी बैंकर। आखिर देसी बैंकर है क्या, तो समझने की हम कोशिश करेंगे कि देसी बैंकर क्या है।
मुद्रा बाजार में उन सभी वित्तीय संस्थाओं को सम्मिलित किया जाता है जो अल्पकालीन साख मतलब ऋण देता हो, लेन देन का कार्य करता हो। भारतीय मुद्रा बाजार दो मुख्य अंग हैं तथा इसमें दो स्पष्ट वर्गों में विभाजित है, आधुनिक अथवा संगठित क्षेत्र, देसी अथवा असंगठित क्षेत्र। पहले वर्ग में आधुनिक बैंक हैं जिनकी कार्यविधि यूरोपियन बैंकों के समन्वय से चलती है। संगठित क्षेत्रों के वित्तीय संस्थाओं पर रिजर्व बैंक का प्रभाव नियंत्रण होता है। जैसा कि आप जानते हैं, हर बैंकों की निगरानी हमारी एक संस्था जिसका नाम है रिजर्व बैंक वो करती है। भारतीय मुद्रा बाजार के असंगठित क्षेत्रों में देसी बैंकर आते हैं जो प्राचीन काल से भारतीय पद्धति के अनुसार कार्य करते आ रहे हैं। इन्हें देश के विभिन्न भागों में अनेकों नाम से जानते हैं, जैसे साहूकार, महाजन, सेठ आदि। असंगठित क्षेत्रों के वित्तीय संस्थाओं का सबसे बड़ा दोष यह है कि इस पर रिजर्व बैंक अथवा सरकार का समुचित नियंत्रण नहीं है। भारत में आज आप ये देख सकते हैं कि किस प्रकार हम कर्जा लेने जाते हैं तो हमें उन साहूकार महाजनों के पास जाना पड़ता है। बैंक अथवा सहकारी संस्थाएँ ग्रामीण परिवारों को ऋण संबंधी आवश्यकताओं का लगभग आधा भाग ही पूरा कर पाते हैं, जबकि शेष भागों पर किसका है तो उन लोगों का है जो पैसा लेन देन करते हैं। देसी बैंकर या साहूकार ग्रामीण परिवारों से बहुत ऊंची दर पर ब्याज भी वसूलते हैं और सूद की राशि ज़्यादा लेते हैं, लेकिन पैसा मुहैया करते हैं। इनका कार्य अन्य प्रकार से शोषण भी करना होता है। सरकार ने देसी बैंकरों पर नियंत्रण के लिए आवश्यक कानून बनाए, लेकिन व्यापक अर्थों में यह सफल नहीं दिखता है। आगे हम लोग समझेंगे कि बिहार की वित्तीय संस्थाएँ। तो सरकार ने 1975 ईस्वी में कृषि व ग्रामीण क्षेत्रों के निवासियों के लिए साख मतलब ऋण देने के लिए एक क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना की। इन बैंकों की कार्यपद्धति व्यापारिक बैंकों के समान ही है, लेकिन इनका कार्यक्षेत्र अपेक्षाकृत सीमित है। बिहार में पाँच क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों हैं तथा इनमें प्रत्येक बैंक राज्य के एक विशेष क्षेत्र में सेवाएँ प्रदान करती हैं।
जो कि हम उन बैंकों के नाम इस प्रकार से ले सकते हैं। पंजाब नेशनल बैंक, समस्तीपुर क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, भारतीय स्टेट बैंक द्वारा प्रायोजित उत्तर बिहार ग्रामीण बैंक और कोसी क्षेत्रीय ग्रामीण bank, central bank of India तथा बिहार क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक यूनाइटेड कमर्शियल बैंक द्वारा प्रायोजित है। अब हम लोग पढ़ेंगे उसके आगे मुद्रा बाजार क्या है। तो मुद्रा तथा पूंजी बाजार वित्तीय संस्थाओं को दो वर्गों में बांटता है। पूंजी बाजार को वित्तीय संस्था साख या ऋण का अल्पकालीन लेन देन भी कहते हैं। इसके विपरीत पूंजी बाजार की संस्थाएँ उद्योग तथा व्यापार के दीर्घकालीन साख की आवश्यकताओं को पूरा करती है। मुद्रा बाजार में बैंक तथा देसी बैंकर आदि भी पूंजी बाजार का ही एक हिस्सा होते हैं। आगे हम पढ़ेंगे बिहार के राजकीय वित्तीय संस्थाएँ। तो राजकीय वित्तीय संस्थाएँ वे हैं जो सरकार की सहायता से वित्तीय व लघु उद्योग, जो छोटा छोटा उद्योग है, को वित्तीय या साख की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए स्थापित किया जाता है। केंद्र सरकार के समान ही बिहार सरकार ने भी राज्य के विभिन्न क्षेत्रों के उद्योग को प्रोत्साहन देने के लिए बारह वित्तीय संस्थाओं की स्थापना की है। आगे पढ़ेंगे हम लोग बैंक जमा। तो क्या है बैंक जमा, तो उसको समझते हैं। अस्थाई जमा, ये सब सावधि जमा कहते हैं जिसमें सेवाएँ एक निश्चित अवधि के लिए राशि जमा करते हैं और उसकी निकासी समय के पूर्व की जाती है। दूसरा है चालू जमा, इसे मांगा जाम भी कहते हैं। इसमें व्यक्ति अपने इच्छा अनुसार रुपया जमा या निकाल सकता है। संचयी जमा, इस जमा में बैंक ग्राहकों को निकासी के अधिकार को सीमित कर देता है। इसमें एक निश्चित रकम से अधिक निकासी नहीं की जा सकती है। आवर्ती जमा, आवर्ती जमा खाते में ग्राहकों को प्रति माह एक निश्चित राशि जमा करना होता है, जो जमा एक निश्चित अवधि जैसे साठ महीना बहत्तर महीना तक हो सकता है।
यहाँ पर समझेंगे लघु उद्योग और कुटीर उद्योग। तो लघु व कुटीर उद्योगों के क्षेत्र में सहकारिता का महत्वपूर्ण स्थान है। सहकार समिति दो प्रकार से होती है। प्रारंभिक गैर कृषि साख समिति, व्यवसाय में लगे हुए व्यक्तियों को साख सुविधा प्रदान करने के लिए प्रारंभिक गैर कृषि समितियों की स्थापना की जाती है। इस प्रकार की समितियाँ प्रायः नगरों में स्थित होती हैं, इन्हें नगर साख समिति भी कहते हैं। और दूसरी है प्रारंभिक गैर कृषि गैर साख समिति। प्रारंभिक गैर कृषि साख समिति साख देने के लिए नहीं वरन कारीगरों या शिल्पकारों को अन्य आर्थिक कार्यों में मदद करने के लिए इसका निर्माण किया गया है। जैसे आप देखते हुएगा मत्स्य पालन, बुनकर या बहुत सारे वित्तीय संस्थाओं के लिए। अब हम पढ़ेंगे प्रारंभिक गैर साख कृषि समिति क्या है। तो कृषि के क्षेत्र में मुख्यतः दो प्रकार की सहकारी समिति पाई जाती है, प्रारंभिक कृषि साख समिति तथा प्रारंभिक गैर साख कृषि समिति। प्रारंभिक कृषि साख समिति कृषि कार्यों के लिए अल्पकालीन व मध्यकालीन ऋण प्रदान करती है। इसके विपरीत प्रारंभिक गैर साख कृषि समिति किसानों को ऋण संबंधी नहीं वरन अन्य प्रकार की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए बनाई जाती है। इन समितियों का कार्य कृषि उपज की बिक्री, उन्नत कृषि की व्यवस्था, भूमि का चकबंदी और गृह निर्माण आदि है। और गैर साख कृषि समितियों की सहकारी क्रय समिति सर्वाधिक महत्वपूर्ण है और इसका काम होता है क्रय समिति विकास के मध्यस्थ व व्यापारियों के अनुचित व्यवहार से सुरक्षित प्रदान करना। ये समितियाँ अपने सदस्यों द्वारा उत्पादित फसल को बेचने के लिए उनके प्रतिनिधियों का कार्य करती है। व्यावसायिक बैंक द्वारा ऋण प्रदान करने की किस प्रकार हम ऋण लेते हैं, तो लोगों की बचत को जमा करने में स्वीकार करना तथा ऋण व कर्ज देना व्यावसायिक बैंकों का एक महत्वपूर्ण कार्य है। बैंकों द्वारा ऋण प्रदान करने के मुख्य तरीके निम्नलिखित हैं। अर्ध विकर्ष, इसके अंतर्गत बैंक अपने ग्राहकों को उनकी जमा राशि से अधिक रकम निकालने की सुविधा देती है। नगद साख, नगद साख में बैंक अपने ग्राहकों को माल आदि की जमा पर ऋण भी देती है। तीसरा है ऋण व अग्रिम, इसमें बैंक अपने ग्राहकों को उचित जमा के आधार पर पूर्व निश्चित अवधि के लिए ऋण देती है। और चौथा है विनिमय बिलों का भुगतान, व्यावसायिक बैंक विनिमय बिलों को भुगतान भी व्यापारियों को ऋण देने के लिए करती है।
अब हम समझेंगे किस प्रकार सहकारिता से आप क्या समझते हैं और सहकारिता है क्या। तो सहकारिता का अर्थ है मिलकर कार्य करना। सहकारिता एक ऐच्छिक संगठन है जो कि समान आर्थिक व सामाजिक हितों में वृद्धि के लिए समानता के साथ स्थापित किया जाता है। इस प्रकार का संगठन सामूहिक हित के कार्य करता है। सहकारी संगठन के तीन मुख्य तत्व विशेष हैं। एक यह कि ऐच्छिक संगठन हो, इसकी स्थापना समान उद्देश्यों की पूर्ति के लिए की जाए तथा इसका संगठन व प्रबंधन प्रजातांत्रिक सिद्धांतों के आधार पर हो। सहकारी संस्थाओं को कृषि ऋण का आदर्श स्रोत माना जाता है, परंतु भारत में सहकारी समितियों के पास साधनों का अभाव है। इसका प्रबंधन और संचालन दोषपूर्ण है। राज्य की कृषि ऋण में सहकारी बैंकों की हिस्सेदारी मात्र 10 प्रतिशत ही है। अब हम समझेंगे स्वयं सहायता समूह क्या है। तो पिछले कुछ वर्षों के अंतर्गत निर्धन परिवारों को कर्ज या उधार देने के लिए कुछ नए तरीके अपनाए गए। इनमें एक तरीका ग्रामीण क्षेत्रों के निर्धन व्यावसायिक व्यक्तियों ने एक छोटे-छोटे समूहों का निर्माण किया और उसकी बचत पूंजी को एकत्रित कर आधारित एक विशेष सहायता समूह में एक दूसरे के पड़ोसी लगभग 15 से 20 सदस्य होते हैं। समूह के ये सदस्य नियमित रूप से बचत करते हैं और इस बचत से उनकी पूंजी का निर्माण होता है। सदस्य अपनी ऋण की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए छोटे-छोटे कर्ज इस स्वयं सहायता समूह से ले सकती है। यदि वह समूह नियमित रूप से बचत करता है तो एक दो वर्ष बाद वह किसी बैंक से ऋण लेने योग्य हो जाता है। बैंक समूह के नाम से ऋण देता है तथा इसका उद्देश्य स्वरोजगार अवसरों का सृजन करना है। ये स्वयं सहायता समूह समाज के विकास में अहम योगदान अपनाता है। अब हम पढ़ेंगे बिहार में सहकारिता आंदोलन क्या है और किस प्रकार इसका प्रभाव पड़ा हमारे बिहार पर। तो सहकारी आंदोलन के विकास की दृष्टि से बिहार भारत का एक पिछड़ा हुआ राज्य है। यद्यपि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद राज्य में इन आंदोलन की प्रगति हुई, फिर भी बिहार इस क्षेत्र में कई अन्य राज्यों से पीछे है। 1904 में सहकारी साख समिति की स्थापना होने लगी और 1941 में प्रांतीय सरकार ने बिहार में सहकारिता आंदोलन के पुनरुत्थान के लिए सहकारिता पुनरुत्थान योजना प्रस्तुत की।
पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत राज्य में सहकारिता विकास पर विशेष बल दिया। इस समय राज्य में कई प्रकार की सहकारी समिति कार्य कर रही है, लेकिन ऋण वापसी का प्रतिशत इतना कम रहा कि सहकारी समिति का विकास कार्य संतोषजनक नहीं रह सका। कृषि व समवर्गी क्षेत्रों के विकास में सहकारिता का महत्व देखते हुए अभी हाल ही में सहकारी पर्यवेक्षक के रूप में सरकार ने एक कार्य योजना तैयार की है। इसमें पांच विशिष्ट क्षेत्रों की पहचान की गई है, जिसमें सहकारिता के महत्वपूर्ण भूमिका अपनाई है। ये क्या है? अल्पकालीन कृषि ऋण, कृषि लागत सामग्री की आपूर्ति, फसल बीमा, भंडारण व विपणन तथा कृषि विस्तार सेवाएं। और लास्ट आपका पॉइंट था सूक्ष्म वित्त, तो इसको हम समझते हैं। अब अनेक विकासशील देश यह अनुभव कर रहे हैं कि सरकार द्वारा चलाई जा रही पारंपरिक गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम में निर्धनता की समस्याओं का समाधान संभव नहीं है। इसका प्रमुख कारण है कि इस प्रकार की निर्धनता मुख्यतः इन देशों के कमजोर ग्रामीण संरचना के कारण उत्पन्न होती है। इस दृष्टि से सूक्ष्म वित्तीय निर्धनता निवारण एक सक्षम विकल्प है। सूक्ष्म वित्तीय कार्यक्रम द्वारा स्वयं सहायता समूहों को व्यावसायिक बैंक, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक तथा सहकारी बैंक के संलग्न करने अर्थात जोड़ने का प्रयास किया गया। इस प्रकार इस योजना से निर्धन परिवारों को स्वयं सहायता समूह के माध्यम से बैंक आदि संस्थाएं स्रोतों से साख मतलब ऋण की सुविधा उपलब्ध कराई गई। इसमें बहुत सारे पॉइंट हैं, लेकिन उन पॉइंटों पर चर्चा करने में बहुत समय लगेगा। तो समझते हैं नाबार्ड क्या है। National Bank for Agriculture and Rural Development, राष्ट्रीय कृषि व ग्रामीण विकास, जिसको हम नाबार्ड कहते हैं। देसी बैंकर किसे कहते हैं? तो देसी बैंकर के अंतर्गत व्यापारी, महाजन, शाहूकार आते हैं। पूंजी बाजार क्या है? तो पूंजी बाजार वह है जिसमें व्यावसायिक संस्थाएं के हिस्से तथा ऋण पत्रों का क्रय और विक्रय किया जाता है। और केंद्रीय सहकारी बैंकों का मुख्य कार्य क्या है? तो केंद्रीय सहकारी बैंकों का मुख्य कार्य प्रारंभिक समितियों का संगठन करना और उन्हें वित्तीय।